अट्जस्मेंट नूमबर टू प्री पेड एक्सेंस या फिर अनेक्सपाइड एक्सेंस या फिर होता है रिलेटेड तो नेक्स नेक्स डे हो सकता है नेक्स मन्त हो सकता है नेक्स यर हो सकता है कुछ भी बोला जा सकता है तो फिर कहानी घुम फिर के आती है कि ये दो जगह हो सकता है गीवन अगर ये ट्राइल बेलिंस के अंदर है अगर ये given का है trial balance में या फिर कहां given हो सकता है आपको trial balance के बाहर जिसे बोलते है adjustment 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 अगर आपको ये trial balance के अंदर गीवन है तो trial balance के अंदर गीवन है तो कितनी इंट्री करेंगे एक और वो चला जाएगा हमारे balance sheet में balance sheet asset side ठीक है अब दूसरे side देखते हैं कि अगर हम adjustment की बात करें तो दो जगहें एंट्री जाएगी सर्थ दो जगहें कौन सी एंट्री जानी है एक चला जाएगा हमारा balance sheet में या फिर एक पहले आ जाते हैं ट्रेडिंग और यह और ने ट्रेडिंग हाँ और profit and loss या तो जाएगा यह ट्रेडिंग में या जाएगा यह profit and loss में ठीक है सर्थ ट्रेडिंग और profit and loss और दूसरा जला जाएगा balance sheet सर्थ ट्रेडिंग और profit and loss में क्या होने वाला है less from expense अब देखो मैंने यहां ट्रेडिंग और profit and loss लिखा है तो अगर wages हुआ तो ट्रेडिंग में less हो जाएगा अगर salary हुआ तो कहां less हो जाएगा वो P&L के अंदर less हो जाएगा ठीक है less कर देना है और जितना amount आपने less किया ना वही amount चला जाएगा हमारा कहां पे सर यह चला जाएगा हमारा balance sheet के assets में asset side balance sheet के asset side ठीक है तो simple सा है कि अगर आपको prepaid expense या unexpired expense दिखेगा तो एक trial balance के balance sheet के asset side आ जाएगा कर ट्राइल बिलेंस में है इक ही जाएगा adjustment में है तो आपने दू जगे करना है ठीक है अगरा चलते है थर्ड रंबर outstanding या फिर इसको बोल सकते हैं payable या फिर इसको हम बोल सकते हैं due या इसको बोल सकते हैं unpaid या इसको बोल सकते हैं area सबका मतलब एक ही है ठीक है ना अब ये भी दो जगे हो सकता है हमारा mainly sir दो जगे किस-किस जगे पर हो सकता है हो सकता है ये trial balance में हो और हो सकता है adjustment में हो अगर हम बात करें trial balance में तो एक ये entry होना है एक entry outstanding है तो चला जाएगा balance sheet के कहां पे sir liability site liability site लेकिन अगर adjustment में हुआ तो कहां चला जाएगा दो जगे हैं एक हो जाएगा या तो trading में और profit and loss या फिर profit and loss में दूसरा balance sheet sir trading में कहां जाएगा add हो जाएगा ये add from sorry add into expense अगर आपका salary है तो P&L के अंदर जाके add हो जाएगा और अगर wages है तो trading में और balance sheet के कहां चला जाएगा liability site खिक है तो अभी तक क्या देखा हमने एक तो हमने देखा closing stock ये क्या treatment करोगे इसके बाद क्या देखा हमने prepaid expense उसके बाद क्या देखा outstanding क्या treatment होगा क्या देखा एक सब्सक्का शाया जाएगा